दोस्तों suzlon energy की बात करें तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाले। यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक इस समय फोर्टी रुपीज़ के आसपास है। लोग बहुत ज़्यादा चिंतित है कि, कि इसकी प्राइस क्यों नहीं बढ़ पा रही है और ये स्टॉक क्या नीचे आने वाला है। अब आप ये समझ ही सकते हो, अगर आप सुजलॉन में काफ़ी समय से इन्वेस्टमेंट किए हुए होंगे तो आपको ये पता ही होगा कि ये पहली बार नहीं जब स्टॉक फोर्टी रुपीज़ के आसपास स्ट्रगल करा। इससे पहले एट रुपीज़ के आसपास स्टॉक बहुत समय से स्ट्रगल किया, कम से कम एक साल तक आप इसकी प्राइस आठ रुपये के आसपास देखोगे, लेकिन जब दौड़ने लगा तो वही आठ रुपये का स्टॉक पचास तक पहुंचा। तो इस बार भी ये फोर्टी के आसपास जो एक मजबूत सपोर्ट बना रहा है, आने वाले समय ये हंड्रेड की तरफ जाने को तैयार हो रहा है। तो क्या करना चाहिए इस समय जानने की कोशिश करेंगे। आने वाले समय किसके टारगेट क्या रह सकते हैं, इसको हम पाँच छः साल के लिए होल्ड कर ले तो कहाँ तक ये स्टॉक जा सकता है। इसके अलावा कौन से म्यूचुअल फंड है जिन्होंने जम के खरीदारी की है सुजलॉन में, वो भी समझने की कोशिश करेंगे। और सबसे जो बड़ी बात है, विंड energy सेक्टर में एक बड़ा अचीवमेंट हुआ है, वो क्या है उसको भी जानेंगे। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले कल के कारोबार की अगर बात कर ले तो देख सकते हो suzlon energy के स्टॉक में हमने तेज़ी भी देखी थी, दिन में गिरावट के माहौल में भी 41.25 के आसपास स्टॉक गया था। क्लोजिंग थी परसों की 40.75 के आसपास और 39.55 का लो भी बना, लेकिन जो क्लोजिंग है वो 40.65 के आसपास रही, यानी 40 का स्तर टूटा, लेकिन फिर से इसने जो क्लोजिंग 40 के ऊपर दी है 0.25% की गिरावट के साथ। जो सबसे बड़ी बात है कि यह स्टॉक में पिछले चार पाँच ट्रेडिंग सेशन में देखें तो जो गिरावट है वो वन परसेंट के आसपास की हुई, यानी one point zero nine percent की गिरावट हुई है। नौ अप्रैल को स्टॉक forty one point one zero के आसपास था। अब ये चार पाँच ट्रेडिंग सेशन में देखें तो बाज़ार में बहुत बड़ी गिरावट हुई है। आप देख सकते हो कि करीब 2000 पॉइंट की गिरावट बीएसई सेंसेक्स में हुई है। तो जितनी बड़ी बाज़ार में गिरावट हुई है उस हिसाब से अगर देखें तो सुजलॉन में उतनी बड़ी हमें गिरावट देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि आप देखें तो 10 तारीख के आसपास 75,000 के स्तर पे था हमारा बीएसई सेंसेक्स, जो इस समय तिहत्तर हज़ार के स्तर को भी तोड़ दिया है। तो कुल मिला के देखें तो सुजलॉन का प्रदर्शन अच्छा रहा है। अब इसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो पिछले पाँच सालों में इसने 451% का अच्छा खासा रिटर्न दिया है, लेकिन पिछले तीन सालों में 752% का बम्पर रिटर्न दिया है। यानी जिसने भी तीन साल पहले इन्वेस्टमेंट किया होगा वो इस स्टॉक में ऑलरेडी मालामाल हो चुका है, क्योंकि आठ रुपये का जो स्टॉक था इस समय चालीस रुपये के आसपास है। आपका जो रिटर्न है वो पाँच गुना के आसपास है। पिछले एक साल में ही इन्वेस्टमेंट किया होगा तो 403% का बम्पर रिटर्न दिया है। ये आपके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को चार गुना बदल दिया है स्टॉक ने, काफ़ी शानदार। लेकिन पिछले तीन महीनों में यहाँ पे 3.69% की गिरावट हुई है और पिछले एक महीने में 2.79% की फिर तेज़ी देखने को मिल रही है। ओवरऑल देखें तो इसका प्रदर्शन अच्छा ही रहा है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, फाइनेंशियल ईयर 2023 में विंड energy की इंस्टॉल कैपेसिटी एक रिकॉर्ड नया बनाया है।
तो पूरे दुनिया की जो विंड energy की इंस्टॉल कैपेसिटी है 117 गीगावाट के आसपास इंस्टॉल कैपेसिटी 2023 की रही है, जिसमें 50 प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिली है पिछले साल के मुकाबले। यानी एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग यहाँ पे इंस्टॉल कैपेसिटी बढ़ती हुई दिखाई देगी, यानी विंड energy सेक्टर में काफ़ी तेज़ी आती हुई दिखाई दे रही है। तो ये देख सकते कि मंगलवार के दिन ये लेटेस्ट ग्लोबल विंड रिपोर्ट पेश की गई है ग्लोबल विंड energy काउंसिल की तरफ से, जिसमें ये कहा गया है कि इंस्टॉल कैपेसिटी तो काफ़ी अच्छी बढ़ी है, लेकिन अभी भी बहुत सारे चैलेंज है जो इसको फेस करने इस सेक्टर को। तो इस रिपोर्ट में कहा गया कि जो इंस्टॉल कैपेसिटी बढ़ी है, यह एक बात का इशारा है कि बिल्कुल सही दिशा में कदम आगे बढ़ाए जा रहे हैं और आने वाले समय इसमें और तेज़ी आ सकती है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि 2030 तक के लिए जो गोल सेट किया उसके हिसाब से एनुअल ग्रोथ 320 गीगावाट की होनी चाहिए, उस हिसाब से अभी बहुत कम है। तो इस मौके पे जी डब्ल्यू ई सी के जो सी ओ है बेन बैकवेल, उनका कहना है कि हमें बहुत ज़्यादा गर्व हो रहा है कि हमने एक रिकॉर्ड ऊंचाई प्राप्त की है विंड energy सेक्टर में, हमने इंस्टॉल कैपेसिटी पाके, लेकिन हम जो गोल है उससे बहुत पीछे और इसको हमें पूरा करना होगा, आने वाले समय इसमें तेज़ी और लानी होगी। तो कुल मिला के देखते हो कि suzlon के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, आने वाले समय इसका असर देखने को मिलेगा और इंडिया में भी इंस्टॉल कैपेसिटी लगातार बढ़ रही है। suzlon की बात करें तो इंडिया की ये सबसे बड़ी विंड एंड टर्बाइन निर्माण करने वाली कंपनी है और 33% इसका मार्केट शेयर है। इंडिया के बड़े बड़े जो कॉर्पोरेट हाउस हैं उनको सबको विंड टर्बाइन सप्लाई करने का काम suzlon करती है, साथ में उसको आफ्टर सर्विस और मेंटेनेंस का काम भी संभालती है, यानी रिवेन्यू लगातार बढ़ते रहता है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, तो कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट को लेकर जो अंदाजे लगाए गए वो काफ़ी बेहतर है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि कहा जा रहा है कि इस बार suzlon का जो टोटल प्रॉफिट है वो 324.20 करोड़ के आसपास रह सकता है, जिसमें 16% की वृद्धि देखने को मिल रही है। या ईयर ऑन बेसिस पे जो इसका प्रॉफिट था वो 279.90 करोड़ के आसपास था। तो देख सकते हो इसमें एक अच्छी वृद्धि की संभावना बन रही है। साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो आपको 60% की वृद्धि देखने को इस बार मिल सकती है। और सबसे जो बड़ा वजह इस बार है कि कंपनी ने अपने डेट को बहुत कम कर लिया है, नेट सेल्स ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा बढ़ रहा है। यहाँ पे देखो कि कंपनी का ईयर ऑन बेसिस पे अगर आप सेल्स देखें तो two thousand seven hundred sixty two point one zero crore के आसपास रह सकता है, जो पिछले साल one thousand six hundred ninety four point zero crore के आसपास था। एबिटा मार्जिन में देखें तो 13% के आसपास रह सकती है, जिसमें 46% की बेसिस पॉइंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। कुल मिला के देखो कि रिजल्ट बेहतर रहने की उम्मीद है और रिजल्ट अगर अच्छा होगा तो इस बार शेयर की प्राइस डेफिनेटली बढ़ेगी, उसको कोई रोक नहीं पाएगा। अब यहाँ पे क्वार्टर फोर के दरमियान जो म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है उनके आंकड़े भी हमारे सामने आ चुके हैं लेटेस्ट। तो म्यूचुअल फंड की बात करें तो H S B C mid cap direct ने यहाँ पे 177 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया। ये पूरा फ्रेश इन्वेस्टमेंट है, उनकी holding month on month basis पे बढ़ी है, यानी एक नई एंट्री की है। इसके अलावा Motilal Oswal large and mid cap direct ने यहाँ पे 114 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया और उनकी होल्डिंग भी 16.49% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा इन्वेस्को इंडिया कॉन्ट्रा डायरेक्ट जी ने 104 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन 2.53% की holding month on month basis पे उनकी घटी है। इसके अलावा Motilal Oswal else tax saver direct ने 76.33 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग में कोई बदलाव नहीं हुआ है। इसके अलावा Edelweiss large and mid cap direct ने 48.17 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी होल्डिंग में भी हमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। इसके अलावा H S B C large and mid cap direct की बात करें तो यहाँ पे 41.80 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और उनकी होल्डिंग यहाँ पे बड़ी है, शानदार 77.18% की होल्डिंग उन्होंने मंथ ऑन मंथ बेसिस पे यहाँ पे बढ़ा दी है। इसके अलावा Invesco India else tax saver direct की बात करें तो 39.56 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और 20.75% की होल्डिंग उनकी मंथ ऑन मंथ बेसिस पे आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा ICICI Pru mid cap direct ने 37.66 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और उनकी होल्डिंग 26.41% के आसपास घटी है। इसके अलावा इन्वेस्को इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर ने 28.44 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग 43.13% के आसपास शांत काफ़ी शानदार मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा Invesco India multi cap direct ने thirty twenty three point seven two crore का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग में कोई बदलाव नहीं हुआ। तो काफ़ी ज़बरदस्त खरीदारी हुई है। इस बार सिर्फ दो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग ट्रिम हुई और वो है इन्वेस्को इंडिया कॉन्ट्रा, जिसकी 2.53% की होल्डिंग घटी है। इसके अलावा आईसीआईसीआई प्रू मिड कैप की 26.41% की होल्डिंग घटी है। बाकी सभी म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा निवेश किया है, जो एक पॉजिटिव ट्रिगर है इसके लिए। अब आने वाले इसमें इसके क्या टारगेट रह सकते हैं। 2024 के लिए जो टारगेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो एक फ्यूचर आउटलुक के हिसाब से 55 के आसपास स्टॉक रहने की संभावना 2024 में। एवरेज प्राइस वैसे 50 की है, 45 मिनिमम प्राइस रह सकते हैं, यानी 55 के आसपास जा सकता है अगर हाईएस्ट प्राइस देखें तो। अगर हम बात कर ले 2025 की तो प्राइस 69 तक जाने की संभावना है। एवरेज प्राइस यहाँ पे 63 के आसपास बैठ रही है और 56 लो प्राइस है, तो 2025 तक आपका 70 तक के आसपास जाने की संभावना व्यक्त की गई है। suzlon के प्राइस टारगेट अगर 2026 के लिए देखें तो यह 86 तक जाते हुए दिखाई दे रही है। 70 इसकी लो प्राइस है और एक एवरेज प्राइस 78 के आसपास दिखाई दे रही है, यानी स्टॉक आपको 86 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अब बात कर ले 2030 की, तो 2030 के लिए इसका जो टारगेट रहे वो 210 के आसपास है हाईएस्ट टारगेट, यानी स्टॉक अगर तेज़ी से जाता हुआ बढ़ता हुआ दिखाई देगा 210 तक जा सकता है। काफ़ी शानदार प्रदर्शन आपको करता हुआ दिखाई देगा। लो प्राइस भी 172 यानी कम से कम 172 तक जाने की संभावना पूरी बनी हुई है। एवरेज प्राइस 191 के आसपास है, यानी 2030 तक अगर आप इसको होल्ड कर लेते हो तो आप इसको प्राइस है वो 200 तक जाते हुए आराम से दिखाई दे सकती है। यानी इस समय चालीस रुपये की प्राइस है, उसमें आपको कम से कम 5 गुना का इजाफा होता हुआ दिखाई देगा, जो बहुत ही अच्छा है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि suzlon में इन्वेस्टमेंट कर ले। फ्यूचर प्लान इसके बहुत अच्छे है, ऑर्डर बुक मजबूत है, कंपनी कर्ज मुक्त हुई है, आने वाले इसमें डेफिनेटली इसकी प्राइस बढ़ सकती है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.